spoken English में यूज होने वाले मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि इस वीडियो में कवर करने वाले हैं गाइस। तो जैसे कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, एक से लेकर के सिक्सटीन तक लिखा हुआ है जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगर आप ये सीख लिए तो फिर अंग्रेजी बोलना आसान है गाइस। तो चलिए सबसे पहले इसका यूज समझते हैं। इसका पहला यूज जानेंगे can have का, और can have का मतलब होता है पास हो सकता है। कोई भी चीज पास हो सकता है, जैसे आपके पास एक फोन हो सकता है, उसके पास कई सारे दोस्त हो सकते हैं। इस प्रकार के सेंटेंस इसमें बनाए जाते हैं। स्ट्रक्चर हो जाएगा सब्जेक्ट can have और हो जाएगा एक ऑब्जेक्ट। तो इसलिए एग्जाम्पल लेते हैं। एग्जाम्पल हो जाएगा मेरे पास एक कार हो सकता है, मेरे पास एक कार हो सकता है के सेंस में। तो क्या हो जाएगा, I can have a car. यहाँ पर आई आपका सब्जेक्ट है जो कि मेरे के लिए यूज हुआ है। Can have आपका वर्ब है जो कि पास हो पास के सेंस में लिखा हुआ है, पास सकता के सेंस में। क्या कार, तो हो जाएगा a car. I can have a car. इस प्रकार से हो गया। अगला है राहुल के पास बहुत सारे पैसे हो सकते हैं, तो क्या हो जाएगा, Rahul can have lots of money. Lots of money मतलब बहुत सारे पैसे। इस प्रकार से आप इसका यूज करते हैं। तो चलिए इसी प्रकार से हम लोग अगला यूज जानेंगे और वो है आपका Could have. और Could have का हिंदी मीनिंग होता है सकता था के सेंस में। अब मैं आपको बता दूं कि इसका यूज तब किया जाता है जब ऐसे एक्शन हुआ हो जो कि उस एक्शन को अब दोबारा हम नहीं कर सकते, तब हम यूज करते हैं सकता था के सेंस में, मतलब Could have. ऐसे आप could का भी मतलब सकता था होता है, लेकिन could से मतलब होता है कि पास्ट की एबिलिटी के एक्शन बताते हैं, लेकिन इसमें ऐसे एक्शन होता है जो कि आप दोबारा उसे आप नहीं कर सकते। तो एग्जाम्पल से आपके ये सारे टॉपिक क्लियर हो जाएंगे। और आप दूसरे समझ दूसरे तरफ से आप ये, ये भी समझ सकते हैं कि Could have का यूज किया जाता है तब कि आपको एक अपॉर्चुनिटी मिला था बट आपने उस अपॉर्चुनिटी को एक्सेप्ट नहीं किया, आप उस अपॉर्चुनिटी का यूज नहीं किया, बट उसको बाद में आपको रिग्रेट है, तो आप यहाँ पर Could have का यूज करते हैं। तो चलिए स्ट्रक्चर हो जाएगा subject could have verb third form और ऑब्जेक्ट हो जाएगा। तो चलिए एग्जाम्पल हो जाएगा इस प्रकार से, राहुल बीए में अंग्रेजी ले सकता था। अब समझिएगा ये रिग्रेट है, ये उसके पास एक अपॉर्चुनिटी था कि वो बीए में अंग्रेजी ले सकता था बट उसने नहीं लिया। तो क्या हुआ, उसके पास अभी क्या है, पछतावा है। पछतावा के अलावा कुछ और नहीं, क्योंकि वो अब आगे निकल चुका है, अब वो बीए में अंग्रेजी नहीं ले सकता है। इसका मतलब ये है। तो जगह क्या राहुल आपका यहाँ पर सब्जेक्ट हो जाएगा, क्योंकि डूअर कौन है, राहुल ही है। उस आपका हो जाएगा Could have, verb का थर्ड फॉर्म, वर्ब है लेना, लेना मतलब होता है टेक, टेक का थर्ड फॉर्म टेकन हो जाएगा, अंग्रेजी मीन्स english हो जाएगा, और बीए में मतलब हो जाएगा इन बीए। इस प्रकार से आप बोल सकते हैं, शायद तो आप बैचलर ऑफ आर्ट्स भी लिख सकते थे। अगला है अमन पल्लवी से शादी कर सकता था। अब अमन के पास एक ऐसा अपॉर्चुनिटी था कि वो पल्लवी से शादी कर सके, लेकिन उसने पल्लवी से शादी नहीं किया, वो किसी और से कर लिया। अब उसके पास अपॉर्चुनिटी जो था वो अब नहीं है। अब पल्लवी से शादी करने के लिए वो पछतावा कर रहा है, पछता रहा है कि शायद मेरी शादी पल्लवी से होता। इस प्रकार का कुछ सेंस है गाइस। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर अमन सब्जेक्ट हो जाएगा, Could have married जो कि मैरी वर्ड का थर्ड फॉर्म है, मैरिड किससे, पल्लवी से, हो जाएगा पल्लवी। अब आपको बीच में ऐसा नहीं करना कि मैरिड टू पल्लवी कर देना है, नो गाइस, ऐसा यूज आपका पैसिव सेंटेंस में किया जाता है जब आपका मैरिड आपका एक एडजेक्टिव की तरह यूज किया जाता है। हो जाएगा Aman could have married Pallavi, that's nice thing. अगला लिखा हुआ है मे हैव का यूज गाइस, जो कि मे हैव का यूज किया जाता है शायद किसी काम को कर चुका होगा, जैसे आप शायद एक पत्र लिख चुके होंगे, इस प्रकार का सेंटेंस मे हैव से क्लियर करते हैं गाइस, जो कि पॉसिबिलिटी के सेंस में इसका यूज किया जाता है। तो चलिए इसी प्रकार से आप स्ट्रक्चर देखिए, स्ट्रक्चर हो जाएगा सब्जेक्ट मे हैव, और मे हैव के बाद आपको वर्ब का थर्ड फॉर्म लगाना है, उसके बाद आपको एक ऑब्जेक्ट का यूज करना है। इससे आप एग्जाम्पल ले सकते हैं। एग्जाम्पल है वह शायद राहुल से बात कर चुका होगा। अब राहुल से बात कर चुका होगा, आप संभावना बता रहे हैं कि वो बात कर चुका होगा राहुल से। अब आपको श्योरिटी इसमें नहीं है, तो आप यहाँ पर मे हैव का यूज करेंगे। तो बन जाएगा सेंटेंस, वह के लिए हो जाएगा ही, आपको लगाना है मे हैव स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग आपको लगाना होगा वर्ब का थर्ड फॉर्म। वर्ब है टॉक, टॉक मतलब होता है बात करना, और बात करना हो जाएगा टॉक्ड थर्ड फॉर्म। इससे राहुल से टू राहुल, क्योंकि टॉक के बाद आपका एक प्रीपोजिशन आता है गाइस, जो कि टू का आप यूज करते हैं मोस्ट ऑफ द टाइम. अगला देखिए लिखा हुआ है सुमन शायद शादी कर चुका होगा, सुमन शायद शादी कर चुका होगा। अब आपको यहाँ पर संभावना आप बता रहे हैं, पॉसिबिलिटी बता रहे हैं, शायद कोई काम कर चुका होगा, तो यह हो जाएगा यहाँ पर आपका मे हैव यूज किया जाना है। हो जाएगा सुमन, मतलब हो जाएगा सुमन मे हैव शादी करना मतलब मैरी होता है, और मैरी का थर्ड फॉर्म हो जाएगा मैरिड। तो Suman may have married, Suman शायद शादी कर चुका होगा, मतलब शायद किसी काम को कर चुका होगा, मे हैव का यूज करना है। इसी प्रकार से अगला यूज जानेंगे हम लोग, और वो होगा आपका यूज्ड टू हैव, मतलब पास हुआ करता था। जैसे बोलते हैं यूज्ड टू से आप बताते हैं पास्ट के ऐसे एक्शन जो रेगुलर हुआ करता था, लेकिन अब यहाँ पर है क्या कि पास्ट में ऐसी चीजें जो आपके पास हुआ करता था बट वर्तमान में आपके पास वैसी चीजें अब नहीं है। तो एग्जाम्पल से क्लियर हो जाएगा गाइस। तो स्ट्रक्चर हो जाएगा सब्जेक्ट, उसके बाद आपको लगाना होगा यूज्ड टू हैव, उसके बाद आपको एक ऑब्जेक्ट लगाना है, जो भी आपके पास हुआ करता था वो आप ऑब्जेक्ट में दिखाएंगे। जैसे एग्जाम्पल है मुझे बहुत सारे दोस्त हुआ करते थे, इसका मतलब ये है कि मुझे अब बहुत सारे दोस्त नहीं है, मेरे पास बहुत सारे दोस्त हुआ करते थे, मतलब आप यूज्ड टू हैव का यूज करेंगे। तो बन जाएगा sentence I used to have many friends, मतलब मेनी फ्रेंड्स मतलब कई सारे दोस्त, बहुत सारे दोस्त, ऐसे आप बोलते हैं। अगला है उसके पास बहुत सारे पैसे हुआ करते थे।
इसका मतलब ये आप जब स्टोरी में बताते हैं उसके पास बहुत सारे पैसे हुआ करते थे, अब नहीं है, ऐसे बातचीत में यूज कर लेते हैं। तो आपको यहाँ पर क्या यूज करना है, यूज्ड टू हैव का यूज करना है। क्या हो जाएगा, तो हो जाएगा he used to have lots of money, he used to have lots of money, उसके पास बहुत सारे पैसे हुआ करते थे, इस प्रकार से बोल सकते हैं। अगला है आपका माइट हैव का यूज, जो कि होता है शायद पास हो सकता है, शायद पास हो सकता है, प्रेजेंट टाइम में आप यूज करते हैं पॉसिबिलिटी को दिखाने के लिए। तो चलिए स्ट्रक्चर समझते हैं। स्ट्रक्चर है सब्जेक्ट, उसके बाद आपको लगाना होगा माइट हैव और एक ऑब्जेक्ट का यूज करना है। जो भी चीजें पास हो सकता है आप उसका यूज करेंगे, ऑब्जेक्ट के रूप में दिखाएंगे। इस जगह शायद अमन के पास दो कार हो सकता है, मतलब दो कार हो सकता है, शायद बता रहे हैं, मतलब कि आपको श्योरिटी नहीं है बल्कि पॉसिबिलिटी है। क्या हो जाएगा, आपको लगाना होगा माइट हैव, हो जाएगा Aman might have two cars, two cars means दो कार, माइट हैव मीन्स पास हो सकता है, अमन, अमन के पास, इस प्रकार से आप बोलते हैं। अलग जगह शायद उनके पास एक बड़ा टीम हो सकता है, एक बड़ा टीम हो सकता है, तो आप कैसे बोलेंगे, शायद उनके पास, मतलब उनके मतलब हो जाएगा दे माइट हैव, क्या एक बड़ा टीम, मतलब हो जाएगा a big team, they might have उनके पास हो सकता है अ बिग टीम, एक बड़ा टीम बोल सकते हैं। अगला इसी प्रकार से हम लोग यूज जानेंगे, वो है आपका शुड हैव का यूज, जो कि होता है करना चाहिए का सेंस में, करना चाहिए था के सेंस में। जैसे आपको बाजार जाना चाहिए था, आपको राहुल के शादी में जाना चाहिए था, बट आप नहीं गए, आप यहाँ पर चाहिए कोई काम करना चाहिए था के सेंस में आप शुड हैव का यूज करते हैं। तो चलिए स्ट्रक्चर देखते हैं। स्ट्रक्चर है सब्जेक्ट, उसके बाद आपको लगाना होगा शुड हैव, और शुड हैव के तुरंत बाद आपको वर्ब का थर्ड फॉर्म लगाना है, उसके बाद आपको एक ऑब्जेक्ट का यूज करना है। जैसे आप एग्जाम्पल ले सकते हैं, एग्जाम्पल है उसे राहुल के शादी में जाना चाहिए था, जाना चाहिए था, कोई काम करना चाहिए था, आप यूज करेंगे शुड हैव का। तो चलिए एग्जाम्पल होगा इस प्रकार से, उसे जाना चाहिए था, डूअर ही हो जाएगा, ही शुड हैव जाना चाहिए था, जाना वर्ब है जो कि थर्ड फॉर्म में आएगा, गो का थर्ड फॉर्म गॉन, किसमें, राहुल के शादी में, to the marriage of Rahul, मतलब he should have gone to the marriage of Rahul, उसे राहुल के शादी में जाना चाहिए था। इस प्रकार से हो गया। अगला है भारत में सब लोगों को अंग्रेजी सीखना चाहिए था, इसका प्रकार से कोई काम करना चाहिए था, शुड हैव का यूज करेंगे। जैसे कि सब लोगों को सीखना चाहिए था, सीखेगा कौन, सब लोग, आपके यहाँ पर डूअर है तो जगह सब लोग का एवरीबॉडी शुड हैव. अब वर्ब क्या है, सीखना, सीखना मतलब होता है लर्न, लर्न का थर्ड फॉर्म हो जाएगा लर्न, क्या अंग्रेजी मीन्स इंग्लिश, कहाँ, भारत में, मतलब in India. Everybody should have learn English in India, Bharat में सब लोगों को अंग्रेजी सीखना चाहिए था। इस प्रकार से कंप्लीटेड है गाइस। तो चलिए अगला यूज समझते हैं। अगला यूज होगा इस प्रकार से, विल हैव का यूज जो कि कोई काम कर चुका होगा, कोई काम कर चुका होगा तो फिर क्या होगा आपका विल हैव का यूज करना होगा, जो कि आपका यूज किया जाएगा फ्यूचर परफेक्ट टेंस के सेंटेंस में, जो कि स्ट्रक्चर हो जाएगा सब्जेक्ट, उसके बाद लगाना होगा वो विल हैव, उसके बाद वर्ब का थर्ड फॉर्म, एक ऑब्जेक्ट का यूज करना होगा। तो कैसे यूज होगा, एग्जाम्पल से क्लियर होगा। जैसे रमेश बाजार जा चुका होगा, कोई काम कर चुका होगा, या फिर आप बोल सकते हैं कर लिया होगा के सेंस में भी, कर लिया होगा के सेंस में भी आप इसका फ्यूचर परफेक्ट टेंस का यूज करते हैं, मतलब लिया होगा के भी सेंस में करते हैं, चुका होगा के सेंस में लिया होगा भी बोल सकते हैं, लेकिन जैसा इसका यहाँ पर बैठेगा सेंस वैसा आप यहाँ पर यूज कर लेंगे। तो कैसे हो जाएगा, रमेश यहाँ पर सब्जेक्ट है, रमेश हो जाएगा, उसके बाद आपको स्ट्रक्चर कहता है विल हैव लगाने, तो विल हैव लगा देंगे। उसके वर्ब का थर्ड फॉर्म, वर्ब ढूंढना है कहाँ पर है सब्जेक्ट में, सेंटेंस में वर्ब है जाना, जाना मतलब होता है गो, और गो का थर्ड फॉर्म गोन हो जाएगा कहाँ, बाजार, तो उस जगह टू मार्केट, मतलब Ramesh will have going to market, इस प्रकार से कंप्लीटेड है। अगला है विराट कोहली कल तक क्रिकेट खेल चुका होगा, विराट कोहली कल तक क्रिकेट खेल चुका होगा, तो क्या हो जाएगा, फ्यूचर की बातें कर रहे हैं, हो जाएगा Virat Kohli will have played, खेलना आपका वर्ब है जो कि थर्ड फॉर्म में आया हुआ है, क्रिकेट आपका ऑब्जेक्ट है जो कि आप क्रिकेट का क्रिकेट ही लिख देंगे। अब लिखा हुआ है कल तक, तो तक के लिए आप लिख सकते हैं एक टिल वर्ड है आपके पास और दूसरा है बाय, दोनों यहाँ पर आपका सुइटेबल है, आप दोनों में से किसी का यूज कर सकते हैं। अब कल, आने वाले कल की बातें हो रही है तो आप यूज करेंगे टुमारो, मतलब Virat Kohli will have played cricket till tomorrow या फिर बाय टुमारो। अगला सेंटेंस है गाइस इसी प्रकार से Would have का, Would have का मतलब होता है कर चुका होगा के सेंस में, मतलब हम यूज करते हैं इसका पास्ट में, कर चुका होगा के सेंस में, पास्ट की बातें करते हैं। विल हैव आप फ्यूचर की बातें करते हैं और Would have आप पास्ट की बातें करते हैं गाइस। इसे स्ट्रक्चर हो जाएगा subject, would have, verb third form और एक ऑब्जेक्ट हो जाएगा। तो चलिए एग्जांपल लेते हैं, जैसे ट्रेन खुल चुकी होगी, मतलब पास्ट में ये काम हो चुका होगा, ट्रेन खुलने का काम पास्ट में ही हो गया, अभी हम बोल रहे हैं काम वो दो मिनट पांच मिनट पहले ही हो चुका है। क्या होगा, ट्रेन खुल चुकी होगी, आप पास्ट में यूज करते हैं इसका, हो जाएगा ट्रेन आपका यहाँ पर डूअर है क्योंकि खुलने का काम कौन हुआ है, ट्रेन, तो यहाँ पर ट्रेन आपका यहाँ पर डूअर हो जाएगा, ट्रेन यहाँ पर आपको सब्जेक्ट माना जाएगा, हो जाएगा द ट्रेन Would have, अब यहाँ पर खुलना, खुलना मतलब आप स्टार्ट बोल सकते हैं और स्टार्ट का थर्ड फॉर्म स्टार्टेड हो जाएगा, मतलब the train would have started, train खुल चुकी होगी।
वह बाजार जा चुका होगा, हो जाएगा he would have gone to market. इस प्रकार से आप समझ सकते हैं। किस जगह राहुल घर पहुंच चुका होगा, मतलब कोई काम कर चुका होगा, तो फिर आप पास्ट में अगर वो एक्शन हो गया है तो आप यहाँ पर Would have का यूज करना है आपको। हो जाएगा सेंटेंस आपका हो जाएगा राहुल Would have, पहुंचना का होता है रीच और रीच का थर्ड फॉर्म होता है रीच्ड, कहाँ घर, घर मतलब house. Rahul would have reached house, इस प्रकार से आप इसका यूज करते हैं। So guys, I hope you have got my point because I try to make you understand very clearly guys. Just understand, learn another use. अगला लिखा हुआ है गाइस 9 नंबर में, वो है आपका can have to का, और इसका मतलब होता है पढ़ सकता है, कोई काम करना पड़ सकता है। जैसे मुझे बाजार जाना पड़ सकता है, उसे खाना बनाना पड़ सकता है, उसे ठंडी में नहाना पड़ सकता है। तो आपको यहाँ पर यूज करना है can have to का यूज करना है guys. Don't worry, you will understand many things in this video guys. और लिखा हुआ है स्ट्रक्चर है, सब्जेक्ट हो जाएगा, उसके बाद आपको लगाना है can have to verb first form और एक ऑब्जेक्ट का यूज करना है, जो कि बहुत इजी है। तो हो जाएगा स्ट्रक्चर तो कंप्लीटेड है, सेंटेंस हो जाएगा सुमन को एक पत्र लिखना पड़ सकता है, सुमन को एक पत्र लिखना पड़ सकता है। आप यूज करेंगे can have to का और हो जाएगा Suman can have to write a letter, मतलब सुमन को एक पत्र लिखना पड़ सकता है, Suman can have to write a letter. इस प्रकार से हो गया। अगला इसी प्रकार से हो जाएगा उन लोगों को बारिश में क्रिकेट खेलना पड़ सकता है, हो जाएगा उन लोगों को मतलब हो जाएगा they, they can have to play cricket बारिश में, मतलब हो जाएगा in rain, in rain means बारिश में, they can have to play cricket, उन लोगों को क्रिकेट खेलना पड़ सकता है इन रेन बारिश में। दे आपका यहाँ पर सब्जेक्ट है, can have to आपका यहाँ पर आपका वर्ब है, हेल्पिंग वर्ब, और यहाँ पर प्ले आपका मेन वर्ब है, क्रिकेट ऑब्जेक्ट है, इन प्रीपोजिशन है जो कि आपका इसी प्रीपोजिशन का ये ऑब्जेक्ट है, रेन वर्ड। अगला यूज है यहाँ पर आपका जो है वो Could have been का, और इसका मतलब होता है हो सकता था के सेंस में, जो कि आप स्ट्रक्चर देखिए और एग्जाम्पल से सारे डाउट्स खत्म और कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो जाएगा। सब्जेक्ट होगा, उसके बाद लगाना होगा Could have been, उसके बाद आपको एक ऑब्जेक्ट लगाने की जरूरत पड़ेगी। तो इसलिए एग्जाम्पल लेते हैं। एग्जाम्पल बहुत बड़ा है, बड़ा नहीं बल्कि इसमें दो सेंटेंसेस हैं गाइस, don't worry. Rahul के पास बहुत सारे पैसे हो सकता था, हो सकता था Could have been, लेकिन उसने अपने मालिक को धोखा दिया। अब दूसरा सेंटेंस जो लिखा हुआ है धोखा देने वाला, इस सेंटेंस पास्ट इंडेफिनिट में बनेगा, और दूसरा पहला सेंटेंस जो आया आपका वो बनेगा Could have been के मदद से। तो चलिए बनाते हैं। राहुल आपका सब्जेक्ट हो गया, राहुल हो जाएगा, Could have been आपका वर्ब है ये हो जाएगा, और उसके बाद आपको चाहिए एक ऑब्जेक्ट, तो ऑब्जेक्ट क्या है बहुत सारे पैसे, हो जाएगा लॉट्स ऑफ मनी।
उसके बाद यहाँ पर आपका लेकिन वर्ड जो है ये आपका एक कंजंक्शन है जो कि कनेक्टर का काम कर रहा है। हो जाएगा यहाँ पर आपका बट, उसने अपने मालिक को धोखा दिया, उसने आपका सब्जेक्ट हो जाएगा क्योंकि चीटर तो ही है, हो जाएगा ही चीटेड, चीट का मतलब होता है धोखा देना, चीट का सेकेंड फॉर्म हो जाएगा चीटेड, उसको क्या अपने मालिक हिज ऑनर, क्या होगा ही चीटेड हिज ऑनर। इस प्रकार से आप could have been का यूज करेंगे, मतलब क्या कि आपके पास हो सकता था, कोई भी चीज हो सकता था, इस प्रकार से आप यूज करते हैं। अगला सेंटेंस लिखा हुआ है इसी प्रकार से मस्ट हैव बीन का यूज जो कि जरूर होना चाहिए था के सेंस में, तो हो जाएगा सेंटेंस स्ट्रक्चर हो जाएगा subject must have been plus object हो जाएगा। तो चलिए एग्जाम्पल, एग्जाम्पल है राहुल को अपने दोस्तों के साथ जरूर होना चाहिए था, मतलब होना चाहिए था मतलब आपको मस्ट हैव बीन जरूर होना चाहिए था, मस्ट हैव बीन का यूज करना है। चलिए बनाते हैं, हो जाएगा Rahul must have been with his friends के साथ, विद अपने दोस्तों, तो यहाँ पर राहुल आपका थर्ड पर्सन है, इसका पॉजिटिव एडजेक्टिव हो जाएगा हिज, उसके दोस्तों मतलब फ्रेंड्स। कंप्लीटेड। अगला लिखा हुआ स्ट्रक्चर है, सेंटेंस है गाइस, तुम्हें अभी बाजार में जरूर होना चाहिए था, मतलब कहीं पर होना चाहिए था, घर में होना चाहिए था, बाजार में होना चाहिए था आपको, या फिर आप बोल सकते हैं कहीं स्कूल में होना चाहिए था। इस प्रकार से आप कहीं पर होना चाहिए था, जरूर होना चाहिए था कि सेंस में आप मस्ट हैव बीन का यूज करते हैं। हो जाएगा तुम्हें, मतलब हो जाएगा subject you must have been, कहाँ पर, बाजार में, हो जाएगा इन द मार्केट अभी, मतलब आप बोल सकते हैं राइट अवे, राइट नाउ, या फिर आप बोल सकते हैं नाउ भी सिर्फ लिख सकते हैं, इससे भी आपका काम चल सकता है। तो चलिए अगला यूज समझते हैं, और वो है आपका मे हैव बीन। और मे हैव बीन का मतलब होता है हो सकता था के सेंस में, सेंस में वो आपका पॉसिबिलिटी के लिए आपका यूज किया जाएगा। जो स्ट्रक्चर हो जाएगा सब्जेक्ट मे हैव बीन और एक ऑब्जेक्ट हो जाएगा। तो जो कि एग्जाम्पल है, अमन को दो बाइक हो सकता था, मतलब अमन के पास दो बाइक हो सकता था, ये भी आपको बनेगा, लेकिन उसके पापा ने उसे खरीदने से मना कर दिया। दूसरा सेंटेंस पास्ट इंडेफिनिट, पहला सेंटेंस मे हैव बीन से बन जाएगा। कैसे बन जाएगा, अमन को दो बाइक हो सकता था, हो जाएगा Aman may have been two bikes, ठीक है, लेकिन मतलब बट उसके पापा ने मना कर दिया। डूअर कौन है, उसके पापा, उस जगह हिज फादर। मना करना मतलब रिफ्यूज करना या फिर डिनाई करना भी बोल सकते हैं आप। रिफ्यूज का हो जाएगा रिफ्यूज्ड, किस लिए, खरीदने से, मतलब हो जाएगा रिफ्यूज क्या किसको, उससे रिफ्यूज कर दिया, किस लिए, खरीदने से, हो जाएगा टू बाय, खरीदने से मतलब खरीदने के लिए के लिए भी आपका सेंस आ सकता है, डोंट वरी। इसी प्रकार से अगला यूज जानेंगे, वो है तुम्हारे पास एक अच्छी नौकरी हो सकता था लेकिन तुमने कभी पढ़ाई पर ध्यान नहीं दिया। तो हो जाएगा you may have been a good job but You never focused on studies. इस प्रकार से आप इसका यूज कर सकते हैं। तो चलिए अगला लिखा हुआ है और वो है आपका माइट हैव बीन का, मतलब किया जा सकता था के सेंस में, मतलब passive of might have. Might have का पैसिव है गाइस माइट हैव बीन। तो चलिए एक स्ट्रक्चर है subject might have been verb form by plus object होगा। एग्जाम्पल होगा स्नेहा को काम करने के लिए कहीं भी भेजा जा सकता था, कोई काम किया जा सकता था के सेंस में आप यहाँ पर यूज करेंगे। अब भेजने वाला कौन है, डूअर पता नहीं है, इसीलिए तो यहाँ पर यूज किया जाएगा पैसिव। तो हो जाएगा भेजा किसको जाएगा, स्नेहा को हो जाएगा स्नेहा माइट हैव बीन। अब यहाँ पर वर्ब का थर्ड फॉर्म सही है, वर्ब है भेजना, भेजना मतलब होता है सेंड, और सेंड का थर्ड फॉर्म हो जाएगा सेंट। कहीं भी एक एडवर्ब है गाइस, तो क्या हो जाएगा एनीवेयर, किस लिए काम करने के लिए, to work. Sneha might have been sent anywhere to work, इस प्रकार से आप बोल सकते हैं। अगला है तुम्हें वहां कभी भी पीटा जा सकता था, तो आप यहाँ पर यूज कर लेंगे you might have been beaten there any time. You subject है, माइट हैव बीन आपको लगाना होगा स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग। बीटन आपका वर्ब का थर्ड फॉर्म है जो कि पीटना का होता है, देयर मतलब होता है वहां, कभी भी मीन्स एनी टाइम। इस प्रकार से आपका हो चुका है। अगला इसी प्रकार से यहाँ पर यूजेस हैं वो आपका विल हैव बीन का, मतलब से करता रहेगा, से करता रहेगा मतलब हो जाएगा आपका विल हैव बीन का यूज। तो चलिए समझते हैं, से करता रहेगा मतलब आपका टाइम से बातें करेगा। स्ट्रक्चर हो जाएगा सब्जेक्ट, उसके बाद आप लगाना होगा will have been, verb fourth form एक ऑब्जेक्ट, उसके बाद आपको लगाना होगा फ्रॉम या फिर फॉर प्लस टाइम, जो कि बहुत ही इजी वे में आप इसका यूज कर सकते हैं विल हैव बीन का। जैसे हो जाएगा मैं 2025 ईस्वी से इस कंपनी में काम करता रहूंगा, कोई काम करता रहूंगा, रहेगी, रहेंगे, आ जाएगा, तो फिर आपको विल हैव बीन लगाना होगा। बन जाएगा I will have been working, मैं काम करता रहूंगा, इन दिस कंपनी मतलब इस कंपनी में, कब से, 2025 से। तो फिर आपको यहाँ पर आपका पॉइंट ऑफ टाइम है 2025, तो फिर आपको यहाँ पर यूज करना होगा फ्रॉम, और उसके बाद आप लिख सकते हैं 2025। अब इसी प्रकार से वह दो हजार, वह जनवरी 2022 से अंग्रेजी सीखता रहेगा, हो जाएगा he will have been learning English, कब से, जनवरी 2022 से, फ्रॉम जनवरी 2022 भी बोल सकते हैं या फिर 2022 भी बोल सकते हैं। चलिए अगला यूज जानेंगे और वो है आपका वुड हैव बीन का, मतलब किया जा चुका होता के सेंस में, मतलब पैसिव में बनाया जाएगा गाइस ये। तो बन जाएगा आपका structure subject would have been verb third form by plus object हो जाएगा। तो चलिए एग्जाम्पल लेते हैं। एग्जाम्पल है तुम्हें दिल्ली भेज दिया जा चुका होता, कोई काम किया जा चुका होता के सेंस में आप वुड हैव बीन का यूज करते हैं। इससे हो जाएगा You would have been sent, भेज दिया जा चुका होता, कहां पर? दिल्ली, हो जाएगा टू दिल्ली। अगला है तुम्हें खाना खिलाया जा चुका होता, हो जाएगा you would have been fed, feed का थर्ड फॉर्म हो जाएगा फेड, क्या खाना मतलब हो जाएगा द फूड। इस प्रकार से अगला यूज जानिए वो है आपका लास्ट जो है आपका should have been, मतलब होना चाहिए था के सेंस में। तो चलिए समझते हैं स्ट्रक्चर। स्ट्रक्चर हो जाएगा सब्जेक्ट Would have been और एक ऑब्जेक्ट, मतलब कोई भी चीज पास होना चाहिए था के सेंस में should have been use करते हैं। हो जाएगा एग्जाम्पल, सुमन को शादी के, सुमन को, सुमन को राहुल के शादी में होना चाहिए था, मतलब कहीं भी होना चाहिए था, बोल सकते आप should have been. तो कैसे हो जाएगा गाइस? हो जाएगा Suman should have been in the marriage of Rahul. Suman को राहुल के शादी में होना चाहिए था, मतलब सुमन को शादी में होना चाहिए था, घर पर होना चाहिए था, स्कूल में होना चाहिए था, बाजार में होना चाहिए था। आप यहाँ पर should have been का यूज करेंगे गाइस। हमें अपने घर में होना चाहिए था, हमें अपने घर में होना चाहिए था, हो जाएगा we should have been at our home, at our home अपने घर पर, we should have been at our home. इस प्रकार से कंप्लीटेड है। So thanks for watching the end. That's all for today. Let's meet in a new video. That's all for today guys, because.